हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyinhindi के यूट्यूब चैनल में। देखिए, आज के इस वीडियो में आधुनिक भारत के इतिहास के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आंसर के साथ हम क्वेश्चन का डिटेल भी आपको बताते चलेंगे, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। इंपॉर्टेंट बात करें तो RRB NTPC, group D और अन्य गवर्नमेंट परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। I hope आपको वीडियो पसंद आए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए, साइमन कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान भारत आया था? ऑप्शन देखते हैं, Lord Irwin, Lord Chelmsford, Lord Wellington, Lord Linlithgow. इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी लॉर्ड डर्विन। डिटेल बात करें तो लॉर्ड डर्विन को 3 अप्रैल 1926 को भारत का वायसराय व गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। 1927 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने सर स्टैफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में साइमन कमीशन का गठन किया। इस आयोग का उद्देश्य 1919 के सुधारों का अध्ययन करना था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्नाह ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? ऑप्शन देखते हैं, लखनऊ अधिवेशन 1931, कराची अधिवेशन 1933, लाहौर अधिवेशन 1940, कराची अधिवेशन 1943। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा कराची अधिवेशन 1943। डिटेल देखते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में ढाका में की गई थी। मोहम्मद अली जिन्ना इस संगठन के प्रमुख नेता थे। शुरू में मुस्लिम लीग का उद्देश्य मुस्लिमों के अधिकारों की रक्षा करना था, परंतु बाद में मुस्लिम लीग के मुस्लिमों के लिए अलग देश की मांग शुरू कर दी गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था? ऑप्शन देखते हैं, कराची, हैदराबाद, लाहौर, लखनऊ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी लाहौर में। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान प्रस्ताव पारित किया था। मुस्लिम लीग भारतीय उपमहाद्वीप के मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को मिलाकर पाकिस्तान का निर्माण करना चाहती थी। पाकिस्तान का नामकरण चौधरी रहमत अली ने किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर हरित पुस्तक जारी की थी? ऑप्शन देखते हैं, कलकत्ता, सूरत, राजकोट, साबरमती। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी राजकोट में। महात्मा गांधी जी ब्रिटिश सरकार के विरोध में हरित पत्रिका राजकोट में जारी की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने कब की थी? ऑप्शन देखते हैं, 1910, 1912, 1915, 1918। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी 1915 में की थी। साबरमती आश्रम जो कि अहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे पर स्थित है, यह 17 जून 1917 को बनकर तैयार हुआ था। मार्च 1930 में दांडी यात्रा की शुरुआत साबरमती आश्रम से ही हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के नगरों में विजयनगर साम्राज्य का सबसे स्मारक कौन था, कौन सा है? ऑप्शन देखते हैं, गुलबर्गा, बेलगाम, गदग, हम्पी। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी हम्पी। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर प्रथम और उनके भाई बुक्का राय प्रथम ने की थी। विजयनगर साम्राज्य में चार राजवंशों संगम, सालुक, तुलु और अरविंदो ने 1336 से 1672 तक शासन किया। वर्तमान में इस साम्राज्य के अवशेष कर्नाटक के हम्पी में हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, चौरी चौरा की घटना के बाद कौन सा आंदोलन बंद किया गया? ऑप्शन देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, खेड़ा सत्याग्रह। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी असहयोग आंदोलन। 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चौरी चौरा नामक स्थान पर असहयोग आंदोलन के कुछ आंदोलनकारियों द्वारा पुलिस चौकी को आग लगा दी गई थी। इस घटना में 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हुई। इस घटना से दुखी होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आध्यात्मिक गुरु का बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था? ऑप्शन देखते हैं, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, श्री औरोबिंदो, स्वामी प्रभुपाद। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रामकृष्ण परमहंस। आध्यात्मिक गुरु व, व योगी रामकृष्ण परमहंस का बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था। वे स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। उनके नाम पर स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में एक बार अध्यक्षता की? ऑप्शन देखते हैं, अमरावती, बेलगाम, नागपुर, कराची। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बेलगाम। महात्मा गांधी 1924 में कांग्रेस के बेलगाम अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष बने। वे केवल एक बार ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, जहांगीर निम्नलिखित में से किसे इंग्लिश खान कहता था? ऑप्शन देखते हैं, Thomas Roe, William Hawkins, Henry Middleton, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी William Hawkins. William Hawkins Hector नाम नामक समुद्री जहाज में भारत की यात्रा पर 1607 में रवाना हुआ। वह अगस्त 1608 को सूरत में पहुंचा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गवर्नर जनरल लॉर्ड एलेनबोरो के कार्यकाल में किस अधिनियम के द्वारा दासता को गैर कानूनी घोषित किया गया? ऑप्शन देखते हैं, अधिनियम छः, अधिनियम पाँच, अधिनियम तीन, अधिनियम आठ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अधिनियम पाँच। गवर्नर जनरल लॉर्ड एलेनबोरो के कार्यकाल के दौरान अठारह में अधिनियम पाँच को पारित किया गया। इस अधिनियम के द्वारा दासता को गैर कानूनी घोषित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ इकसठ में इंडियन मिरर समाचार पत्र का संपादन व प्रकाशन किसने किया? ऑप्शन देखते हैं, अमिताभ घोष, रविन्द्रनाथ टैगोर, सुमित गांगुली, मनमोहन घोष और देवेंद्रनाथ टैगोर। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी मनमोहन घोष और देवेंद्रनाथ टैगोर। इंडियन मिरर समाचार पत्र की स्थापना अठारह सौ इकसठ में मनमोहन घोष और देवेंद्रनाथ टैगोर ने कलकत्ता में की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन देखते हैं, 9 अगस्त 1960, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ साठ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को की गई थी। प्रधानमंत्री द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना कलकत्ता में किसने की थी? ऑप्शन देखते हैं, द्वारकानाथ टैगोर, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, प्रसन्ना कुमार टैगोर, देवेंद्रनाथ टैगोर। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ टैगोर 26 जुलाई अठारह सौ छिहत्तर को आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर कलकत्ता में इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की। अठारह सौ पचासी में इस संगठन का विलय कांग्रेस में कर दिया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन देखते हैं, 9 अगस्त 1960, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ साठ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को की गई थी। इस परिषद की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, आनंद मठ के लेखक कौन है? ऑप्शन देखते हैं, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा राममोहन राय, बाल गंगाधर तिलक। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बंकिम चंद्र चटर्जी। आनंद मठ उपन्यास की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने अठारह सौ बावन में की थी। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इस उपन्यास से लिया गया है। यह उपन्यास 1700 के दौरान संन्यासी विद्रोह पर आधारित है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौते पर कब हस्ताक्षर किए गए? ऑप्शन देखते हैं, 5 मार्च 1931, 6 मार्च 1931, 7 मार्च 1931, 8 मार्च 1931। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी 5 मार्च 1931 को। गांधी इरविन समझौते पर 5 मार्च 1931 को हस्ताक्षर किए गए थे। इस समझौते पर महात्मा गांधी और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने हस्ताक्षर किए थे। यह समझौता द्वितीय गोलमेज सम्मेलन से ठीक पहले हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तारीख को भगत सिंह को फांसी दी गई? ऑप्शन देखते हैं, 19 मार्च 1931, 23 मार्च 1931, 23 मार्च 1931, 14 मार्च 1931। राइट आंसर बात करें, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 23 मार्च 1931 को। भगत सिंह को 23 वर्ष की उम्र में मृत्युदंड दिया गया था। जॉन सैंडरसन की हत्या के आरोप में उन्हें सजा दी गई थी। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन देखते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर एम ए अंसारी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल। कराची अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार पटेल द्वारा की गई थी। इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किए गए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1916 में होम रूल आंदोलन किसने शुरू किया? ऑप्शन देखते हैं, Frank Besant, Helena Blavatsky, Charles Knowlton, Annie Besant. इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने 1916 में बाल गंगाधर तिलक के साथ होम रूल आंदोलन की शुरुआत की थी। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 1917 को चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ और कौन शामिल हुए? ऑप्शन देखते हैं, बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस, राजेंद्र प्रसाद, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसके राइट आंसर बात करें, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी राजेंद्र प्रसाद। महात्मा गांधी 10 अप्रैल 1917 को चंपारण पहुंचे। उनके साथ ब्रजकिशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा और जे बी कृपलानी भी थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन देखते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय, पंडित मोतीलाल नेहरू। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू। 1928 में पहली बार भारत के लिए संविधान का मसौदा मोतीलाल नेहरू द्वारा तैयार किया गया। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पारित किया गया। इस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन देखते हैं, रास बिहारी बोस, अंबिका चरण मजूमदार, भूपेंद्र नाथ बोस, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अंबिका चरण मजूमदार। कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस को धड़ों, गर्म दल और नर्म को एक मंच पर लाया गया। इसके साथ साथ कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच ऐतिहासिक लखनऊ समझौता भी हुआ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1940 के व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए गांधी जी ने किसे चुना था? ऑप्शन थे विनोबा भावे, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, एस सत्यमूर्ति। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी विनोबा राव भावे। अगस्त प्रस्ताव के दौरान गांधी जी ने सविनय अवज्ञा शुरू करने का सुझाव दिया था। इसके लिए गांधी जी ने आचार्य विनोबा भावे को पहला सत्याग्रही चुना और जवाहरलाल नेहरू को दूसरा सत्याग्रही चुना था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को किसके द्वारा मनाया गया? ऑप्शन देखते हैं, Muslim League, Christian League, Sikh League, Hindu League. इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया। इसका उद्देश्य हिंदू मुस्लिम दंगे उत्पन्न करके यह सिद्ध करना था कि हिंदू और मुस्लिम समुदाय एक साथ नहीं रह सकते। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरानवे में गणपति त्यौहार किसने शुरू किया था? ऑप्शन देखते हैं, गणेश दामोदर सावरकर, नाना पाटिल, लोकमान्य तिलक, विनोबा भावे। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी लोकमान्य तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने वर्ष अठारह सौ तिरानवे में गणपति उत्सव की शुरुआत की थी। धीरे धीरे महाराष्ट्र का यह त्यौहार पूरे देश में मनाया जाने लगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया था? ऑप्शन देखते हैं, sir Ashley Eden, Alexander John Arbuthnot, Lord Lytton, Lord Stanley. इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी लॉर्ड लिटन। भारत में देसी प्रेस पर प्रतिबंध लगाने के लिए लॉर्ड लिटन ने अठारह सौ अठहत्तर में वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम लागू किया था। इस अधिनियम के द्वारा राष्ट्रवादी अखबार सोम प्रकाश पर सबसे पहले प्रतिबंध लगाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन देखते हैं, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित मदन मोहन मालवीय, रास बिहारी बोस। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस ने कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन गरम दल और नरम दल में हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मद्रास लेबर यूनियन की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन देखते हैं, सुबोध बनर्जी, बीपी वाडिया, लाला लाजपत राय, भारत भूषण पांडे। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी BP Wadia. Madras labour union Bharat का पहला पंजीकृत था। इसकी स्थापना बीपी वाडिया ने बी कल्याण सुंदरम के साथ मिलकर की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला पंजीकृत ट्रेड यूनियन कौन सा था? ऑप्शन देते हैं, हिंदू मजदूर सभा, भारतीय मजदूर संघ, Madras labour union, United trade union Congress. Right answer बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी Madras labour union. Madras labour union Bharat का पहला पंजीकृत मजदूर संघ था। इसकी स्थापना 1918 में बीपी वाडिया ने वी कल्याण सुंदरम के साथ मिलकर की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने वायसराय की कार्यकारी परिषद से इस्तीफा दिया था? ऑप्शन देखते हैं, C P Ramaswamy Iyer, Mohammad Ali Jinnah, B N Sharma, Shankar Narayan. इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी शंकर नायर ने। जलियांवाला बाग के विरोध के फलस्वरूप शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यवाही परिषद से इस्तीफा दिया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना किस दिन घटी थी? ऑप्शन देखते हैं, 16 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919, 3 अप्रैल 1919, 14 अप्रैल 1919। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी 13 अप्रैल 1919। जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में घटी थी। इस दिन लोग रोलेट एक्ट के विरोध के लिए जलियांवाला बाग में एकत्रित हुए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, गदर जनरल सबसे पहले किस भाषा में प्रकाशित हुई? ऑप्शन देखते हैं, उर्दू, अंग्रेजी, पंजाबी, पश्तू। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी उर्दू में। 1913 में गदर पत्रिका का प्रकाशन उर्दू भाषा में हुआ था। उसके पश्चात इसे अंग्रेजी, पंजाबी और पश्तू में भी प्रकाशित किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, चंद्रशेखर आज़ाद की शहादत किस तारीख को हुई थी? ऑप्शन देखते हैं, 27 फरवरी उन्नीस सौ इकतीस, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ इकतीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस, चौदह अगस्त उन्नीस सौ इकतीस। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ए यानी 27 फरवरी उन्नीस सौ इकतीस। चंद्रशेखर का जन्म 23 जुलाई 1906 में मध्य भारत में हुआ था। एक मुठभेड़ में 27 फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को वे शहीद हो गए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में पहली बार जनगणना कब की गई? ऑप्शन देखते हैं, अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी अठारह सौ बहत्तर। भारत में पहली बार अठारह सौ बहत्तर में जनगणना की गई थी, परंतु व्यवस्थित प्रकार से अठारह सौ इक्यासी में पहले जनगणना की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्राचीन कला को पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental art की स्थापना किसने की? ऑप्शन देते हैं, अवनींद्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर, सुरेंद्रनाथ गांगुली, मुकुल डे। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी अरब अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर ने Indian society of oriental art की स्थापना कलकत्ता में की थी। वे सरकारी कला विद्यालय के मुख्याध्यापक थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक गांधी जी द्वारा लिखी गई थी? ऑप्शन देखते हैं, Hindu view of life, Hind Swaraj, discovery of India, my truth. चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर है बी यानी हिंद स्वराज। महात्मा गांधी ने 1909 में हिंद स्वराज पुस्तक लिखी थी। इस पुस्तक में स्वराज, आधुनिक सभ्यता और मशीनीकरण के बारे में देखा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड से ठीक पहले कौन सी घटना घटी थी? ऑप्शन देखते हैं, बंगाल का विभाजन, इल्बर्ट बिल, रोलेट एक्ट का पारित होना, मिंटो मोर्ले सुधार। इसका राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी रोलेट एक्ट का पारित होना। रोलेट एक्ट को 18 मार्च 1919 में इंपीरियल विधान परिषद द्वारा पारित किया गया था। इस अधिनियम में क्रांतिकारियों को बिना ट्रायल सजा देने का प्रावधान था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना खिलाफत आंदोलन के लिए असफलता का कारण बनी? इसके ऑप्शन देख लेते हैं कौन कौन है। ब्रिटिश सरकार द्वारा मुस्लिमों को छूट, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता, तुर्की में क्रांति, चौरी चौरा की घटना। इसके राइट आंसर बात करें, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तुर्की में क्रांति। 1922 में तुर्की में मुस्तफ़ा कमाल पाशा के नेतृत्व में क्रांति हुई। इसके द्वारा तुर्की में धर्मनिरपेक्ष सरकार की स्थापना की गई। इसके साथ ही तुर्की की सरकार ने दो साल के भीतर खिलाफत आंदोलन को दबा दिया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी ने आठ मंत्रियों के परिषद का गठन किया था, उस परिषद का नाम क्या था? ऑप्शन देखते हैं, न्याय प्रधान, अष्टसेना, अष्टसिद्धि, अष्ट प्रधान। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अष्ट प्रधान। शिवाजी महाराज ने प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए आठ मंत्रियों की परिषद अष्टप्रधान का गठन किया था। इस परिषद की स्थापना सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1802 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बसाई की संधि पर किसने हस्ताक्षर किए? ऑप्शन देखते हैं, बाजीराव द्वितीय, बाजीराव प्रथम, सुल्तान बहादुर, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी बाजीराव द्वितीय। बसाई की संधि पर 31 दिसंबर 1802 को हस्ताक्षर हुए। यह संधि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बाजीराव द्वितीय के बीच हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में सहायक गठबंधन किसने शुरू किया? ऑप्शन देखते हैं, Lord Clive, Lord Wellesley, Lord Cunningham, Lord Canning. इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड वेलेस्ले। सहायक गठबंधन की शुरुआत लॉर्ड वेलेस्ले ने की थी। वे सत्रह सौ अट्ठानवे से 1805 तक गवर्नर जनरल थे। हैदराबाद का निजाम इसमें सबसे पहले शामिल हुआ। इसके मैसूर और अवध के नवाब भी इसमें शामिल हुए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस चार्टर अधिनियम के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त किया गया था? ऑप्शन देखते हैं, चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन। इसके राइट आंसर बात करें, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह। चार्टर अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चार्टर को नवीनीकृत किया गया। इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ऑप्शन देखते हैं सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, नेली सेनगुप्ता, इंदिरा गांधी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू 1925 के कानपुर अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्ष बनी। वे कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला थी। उनसे पहले एनी बेसेंट कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, all India trade union Congress की स्थापना में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? ऑप्शन देखते हैं बसौ सिंह, सुबोध बनर्जी, लाला लाजपत राय, अशोक मेहता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी लाला लाजपत राय ने। इसकी स्थापना 31 अक्टूबर 1920 को बॉम्बे में लाला लाजपत राय ने की थी। बाद में यह संगठन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़ा रहा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? ऑप्शन देखते हैं 17 नवंबर 1932, 12 नवंबर 1930, 7 सितंबर 1931, 7 सितंबर 1932। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 7 सितंबर 1931। गोलमेज सम्मेलन के दूसरे अधिवेशन की शुरुआत 7 सितंबर 1931 को हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? ऑप्शन देते हैं सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक, मोहम्मद अली जिन्ना, लाला लाजपत राय। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी लाला बाल गंगाधर तिलक। केसरी समाचार पत्र की स्थापना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में बाल गंगाधर तिलक द्वारा की गई थी। केसरी अखबार मराठी में प्रकाशित होता था, जबकि मराठा अखबार अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? ऑप्शन देखते हैं ढाका, नई दाव, इस्लामाबाद, मस्कट। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी ढाका में। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में ढाका में की गई थी। यह अलीगढ़ आंदोलन से उभर कर आई थी। इसका प्रमुख उद्देश्य मुस्लिमों का अधिकारों की रक्षा करना था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 1924-25 के वैकोम सत्याग्रह में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? ऑप्शन देखते हैं T K Madhavan, Mulur S Padmanabha Panikkar, Balram Varma, K Kelappan. इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी के केलाप्पन। यह सत्याग्रह त्रावणकोर में छुआछूत के विरुद्ध हुआ था। गुरुवायूर इस आंदोलन के प्रमुख नेता थे। उन्होंने गांधी जी की प्रार्थना पर अनशन समाप्त किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सड़सठ में नवगोपाल मित्रा ने हिंदू मेला की शुरुआत किस स्थान पर की थी? ऑप्शन देखते हैं, कलकत्ता, दिल्ली, इलाहाबाद, वाराणसी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कलकत्ता में। हिंदू मेला की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में कलकत्ता में नवगोपाल मित्रा ने की थी। इसे चैत्र मेला भी कहा जाता था। यह राजनारायण बासु, द्विजेंद्रनाथ टैगोर और नवगोपाल मित्रा के संयुक्त प्रयास का परिणाम था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।